मेरा नाम संजिना है मैं एक हाई क्लास फैमिली से बिलॉंग करती हूँ मैं अपने माता पिता की लाडली बेटी थी मगर सिर्फ तब तक जब तक वो इंसान मेरे जिंदिगी में नहीं आया था वो कोई और नहीं बलकि मेरे पापा की कंपनी में काम करने वाले एक मामूली से वरकर का बेटा था जब मैं 6 साल की थी और वो 4 साल का मेरे घर में आया था मुझे उससे बहुत नफरत थी मैं उस समय बहुत मासूम थी कुछ जानती भी नहीं थी कि मेरी मम्मी के गोद में जो बच्चा है वो उनका अपना नहीं है और ना ही ये मेरे परिवार का हिस्सा है बलकि मेरे मम्मी पापा सारा ध्यान मुझे पर ही दिया करते थे लेकिन जिस दिन से वो हमारे घर में आया था मेरे मम्मी पापा ने उसको प्यार करना शुरू कर दिया था जैसे अपनी बेटी को तो वो लोग भूल ही गए थे घर में जो भी चीज खाने की आती थी सबसे पहले उसे दी जाती थी यह हैसास मुझे धीरे धीरे तब होने लगा था जैसे जैसे मैं बड़ी होती गई और मेरे अंदर समझ आती गई उसका नाम सुमित था वो मेरे पापा की कंपनी में काम करने वाले एक मामुली से वरकर का बेटा था ना जाने मेरे पापा उस वरकर की बेटे को हमारे घर क्यों लेकर आ गए थे मैं जितना अपने ममी पापा के साथ खेलती थी वो लोग जितना मुझे टाइम दिया करते थे अब मेरा सारा टाइम बढ़ गया था वो मेरे ही घर में रहने लगा था मेरा रूम शेयर करने लगा था मेरे ममी पापा मुझे ये समझाते थे कि इसके साथ अपना रूम शेयर किया करो मगर मुझ जैसी मासूम और नादान लड़की के दिल में उस समय गस्से की आग भड़क रही थी मुझे सुमित बहुत बुरा लगता था क्योंकि उसने मेरे घर में आते ही मेरे सारे हक छीन लिये थे और उन पर खुद कबजा करके बैठ गया था पापा ने सुमित का एड्मिशन भी मेरे ही स्कूल में करवा दिया था जबकि मैं एक बड़े स्कूल में पढ़ती थी वो गरीब मामुली से एक वरकर का बेटा मेरे ही स्कूल में पढ़ने लगा था और पापा जब भी घर आते कोई खाने पीने का समान लेकर आते तो वो अब मेरी पसंद का नहीं बलकि सुमित के पसंद का आने लगा था मैं जो हमेशा हस्ती खेलती रहती थी नेजर हर किसी को पसंद नहीं आता था क्योंकि मैं किसी से भी अच्छे से बात नहीं करती थी यहां तक कि घर के नौकरों को भी मैं गरीब समझती थी और उनसे कभी भी मैंने ढंक से बात नहीं की थी सुमित जो बच्पन उसने मेरे खौाहिशों पर अपना हग जमा लिया था मेरे ही घर में आकर उसने मेरे ही पैरेंट्स का प्यार ले लिया था मैं तो जैसे अपने पैरेंट्स के लिए बिलकुल अंजान बन गई थी फिर जब मैं बड़ी हुई तब मुझे समझ आया कि मेरे ममी पापा सुमित से ज्यादा प्यार क्यों करने लगे थे मैं समझ चुकी थी और फिर मुझे अपनी ममी पापा भी बुरे लगने लगे थे ऐसा इसलिए था क्योंकि मेरे ममी पापा के पास कोई बेटा नहीं था और उनके यहां तो बेटी पैदा हुई थी जो कि मैं थी वैसे भी आज के जमाने में लोग बेटियों को ज्यादा एहमियत नहीं देते उनके लिए बेटे ज्यादा माइने रखते हैं यही वज़ा रही होगी कि मेरे पापा ने अपने वरकर से सुमित को गोद ले लिया और परवरिश करने लगे ताकि उसे इस घर में जगा दे सकें और अपना नाम दे सकें मगर हैरानी वाली बात ये थी कि सुमित का पिता कितना लालचे इंसान था जिसने अपनी ही ऑलाद को दूसरे इंसान के हवाले कर दिया था मैं इसकी भी वज़ा जान गई थी आखिर में जवान हो गई थी समझदार हो गई थी इस बात का मतलब अच्छे तरह से समझ सकते थी ये जो गरीब लोग होते हैं ये अमीर लोगों के पीछे हाथ धोकर पढ़ जाते हैं और तब तक उनके पीछे पढ़े रहते हैं जब तक अमीर लोग अपनी महरवानिया उन पर ना कर पापा ने भी समझ के साथ किया था उन्होंने उस पर इतने अहसान किये थे कि उसे अपने घर में जगा दी थी उसे पिता बनकर पाला पोसा था मैं जानती थी कि गरीब लोग गरीब ही होते हैं एक नएक दिन समझ अपना रूप मेरे पैरेंट्स को दिखाएगा जरूर अगर मैं अपने ममी पापा से अगर समित के बारे में कुछ भी गलत बोलती थी तो वो लोग उल्टा मुझे ही डाट दिया करते थे मुझे ऐसा लगता ही नहीं था कि ये मेरा घर है मुझे तो बच्पन से ही ये एहसास कराया गया था कि समित के आने के बाद वो घर मेरा न से जानती थी कि सुमित हमारे घर में कैसे आया और मैं कई बार अपने ममी पापा से लड़ाई जगड़े में ये बात कह चुकी थी कि ये आपके वरकर का बेटा है इसे प्लीज हमारे घर से निकाल दें ये हमारे घर में रहने के काबिल नहीं है ये घर मेरा है और इस घर की हर चीज़ पर मेरा हक है लेकिन आप लोगों ने बच्पन से ही हर चीज़ का बटवारा कर दिया सिर्फ और सिर्फ सुमित के आ जाने से मेरी ये बात सुनकर मेरी मम्मी को ज्यादा हट नहीं होता था मगर पापा को अगर तुम उसकी सच्चाई जानती हो तो हर बार तुम ये शब्द अपने मूँसे क्यों निकालती हो तुम जानती हो कि वो बेचारा अगर ये सारी बाते सुनेगा तो कितना सैड हो जाएगा वो भी हमारे घर में रहता है और हमारा फैमिली मेंबर है तुम्हें ये बात एकसेप्ट करनी होगी मगर मैं तो सर पकड़कर बैठ गई थी कि जो सच्चाई है वो कभी जुटलाई नहीं जा सकती वो आपका बेटा नहीं है इसलिए मैं उसको कभी भी इस घर का मेंबर नहीं मान सकती मेरे इस बात पर पापा ने मुझे अपनी कसम दी थी और कहा था कि इस राज को प्लीज राज ही रहने दो अगर तुम जानती हो कि वो एक मामुली से वरकर का बेटा है और उसे मैं अपने घर में लेकर आया हूँ तो प्लीज ये बात उसके सामने कभी मत करना क्योंकि वो हम दोनों पती पतनी को अपना माता पिता मानता है और तुम्हें एक दोस की तरह ट्रीट करता है हमेशा तुम्हारे साथ वो रहा है मगर तुमने हमेशा उसे खुद से दूर किया अगर तुम उससे दूर रहती हो तो दूर रहो उससे नफरत करना चाहती हो तो नफरत करो लेकिन प्लीज उसकी सच्चाई ना तो उसके सामने लेकर आओ और ना किसी और के सामने लेकर आना मैंने पापा से कहा पापा मैं ऐसा कभी भी नहीं करूंगी मैं तो सब को बताऊंगी कि ए गरीब इंसान का बेटा हमारे घर में कैसे मौज मस्ती के साथ रह रहा है भगवान हर किसी की किसमत अगर इसके जैसी कर दे तो इस दुनिया में गरीब लोग बचेंगे ही नहीं और म अगर ये बात सुमित को पता चल गई तो वो विचारा बहुत उदास हो जाएगा और हम नहीं चाहते कि उसे पता चले हम उसके सगे माता पिता नहीं है मेरी मम्मी भी मेरे आगे रोने लगी थी उन्होंने कहा देखो न मुझे भगवान ने सिर्फ एक बेटी दी थी और ब पास दो दो बच्चे हो गए मगर सबसे बड़ी कमी ये है कि तुम उस समय भले ही छोटी थी लेकिन ये बात जान गई थी कि सुमित हमारा बेटा नहीं है तुम इस बात का फायदा उठाती हो संजना तुम्हारे बापा ठीक कह रहे हैं तुम उसकी हकीकत किसी को मत बताना अगर वो किसी गरीब इंसान का बेटा है तो क्या हुआ है तो अच्छा इंसान ना उसकी परवरिश तो हमने ही की है जिस तरह तुम्हारी की है मगर देखो कि वो हमारी परवा तुमसे ज्यादा करता है मेरे पापा कहने लगे कि प्लीज बेटा सुमित के सामने कभी ऐसी व बस इस वज़े से वो ऐसी बाते करती है वो बिचारा खामोशी से इस बात को माल लेता है कोई सवाल जवाब नहीं करता मेरे पापा ने जड़ से मेरा हाथ लेकर अपने सर पर रख दिया था और कहने लगे कि तुम मेरे कसम खाओ कि तुम कभी भी सुमित के सच्चाई ना उस मूँ देखोगी तुम है कसम है मेरी तुम सुमित के सच्चाई सिर्फ अपने दिल में रखोगी न चाहते हुए भी मुझे अपने पापा की इस कसम को एकसेप्ट करना पड़ गया था और फिर मैं आज तक उनकी इस कसम को निभा रही हूँ ना तो कभी मैं उसकी किसी और को बता सकी हूँ मैं जानती थी कि मैंने कभी भी सीरियस होकर ये बात सुमित से कही और उसे यकीन दिलाया कि तुम मेरे पापा के पैसो पर ये जिन्दे की गुजार रहे हो वरना तुम्हारी तो कोई हैसियती नहीं है ये सब सुनकर वो खामोशी से हमारा घर कसम दे चुके थे और फिर मुझे उनकी कसम का मान रखना पड़ गया मैं चाहकर भी कुछ नहीं कर सकती थी और मुझे अपने घर में सुमित को बरदाश करना होता था जब मैं 17 साल की थी तब अपने ममी पापा से बहस कर करके मैंने अपना रूम तो अलग करवा लिया था क सुमित पढ़ाई में बहुत अच्छा था जब कि मैं गुसे और चिर्चले पन की वज़ा से अपनी पढ़ाई पर ज्यादा ध्यान नहीं दे पाती थी मैंने कॉलिज में काफी सारे फ्रेंड्स भी बनाये हुए थे मेरे फ्रेंड्स जब घर आते थे और वही सारे ने आने की जरूरत नहीं है सुमिद से मैं जैसा कहती थी वो बेचारा वैसा ही कर लिया करता था यहां तक कि मैं उसे गुस्से में कभी उल्टा सीधा भी बोल देती थी तो वो सब कुछ हसकर टाल दिया करता था और कहता था कि तुम मेरी बहुत अच्छी दोस्त हो मगर तु मुझे यकीन है कि एक ने एक दिन तुम मुझे अपना सचा दोस जरूर मानूगी सुमित का नीचर और बिहेवियर इतना मजाक्या टाइप का था कि जो भी उससे बाचीत करता था उसकी हसी निकल जाती थी और वो खुश हो जाता था उससे मिलने के बाद लोग उससे कहते थे कि तुम बहुती मजाक करने वाले इंसान हो मगर मुझे ऐसा कुछ नहीं लगता था मैं उसकी मजाक को सिर्फ फलर्ट ही समझती थी मुझे उसकी सारी हरकते चीप लगते थी मेरी जिन्देगी इसे तरह से नॉर्मल गुजर रही थी जब एक दिन मेरे पापा की कार का एक्सिडेंट हो गया था कार ड्राइवर ही चला रहा था मगर दोनों गालियों की टकर हो जाने की वज़ा से ड्राइवर और मेरे पापा दोनों की ही मौके पर मौत हो गई थी यहाद्सा हमारे लिए बहुत दर्दनाक था मैं अपने पापा से बहुत प्यार करती थी मेरे दिल में बहुत दुख भर गया था सुमित भी पापा के लिए बहुत परिशान था और उस दिन पहली बार मैंने सुमित को रोते हुए देखा था मैं जानती थी कि भले ही मेरे पापा उसके सगे पापा नहीं है मगर उसने मेरे पापा को ही अपना सगा पिता समझा था ये तो एक ऐसा सच था जो कि सिर्फ मैं और मेरी फैमिली जानती थी सुमित तो नहीं जानता था पापा की मौत से हम सब लोग तूट कर रह गए थे पापा के मरने के बाद से मम्मी तो जैसे बीमार ही रहने लगी थी हम लोगों की पढ़ाई पूरी हो चुकी थी मेरे पापा जब जिन्दा थे तो वो वैसे भी यही चाहते थे कि सुमित की स्टडी कंप्लीट हो जाए तो वो मेरे पापा का बिजन्स संभालने लगे लेकिन अब मम्मी ने उसे यह हक पापा के मरने के बाद फौरण ही दे दिया था उन्होंने सुमित से कहा था कि अब तुम्हें अपने पापा का बिजन्स संभालना है सुमित ने मेरी मम्मी को भरोसा दिलाया था कि वो मेरे पापा की बिजनिस को उचाई उपर लेकर जाएगा मगर मुझे गुस्सा इस बात का आ रहा था कि इस घर में सब कुछ कानूनी तोर पर मेरा था मैंने भी तो हाइयर स्टडी की हुई थी मैं भी तो अपने पापा का बिजनिस सम्हाल सकती थी लेकिन मेरी मम्मी ने सब कुछ सुमित के हवाले कर दिया इस बात पर मुझे और ज़्यादा गुस्सा आया था सुमित ने घर में हर फैसला लेना शुरू कर दिया था क्योंकि अब वो घर का बड़ा बन चुका था क्योंकि अब वो मेरे पापा की जगा आ चुका था मुझे इस बात पर बहुत गुस्सा था कि वो इस घर में मेरे पापा की जगा नहीं ले सकता मैंने मम्मी से कहा था मम्मी आप ये सब क्या कर रही हो आपने सुमित को पापा का बिजनेस संभालने के लिए उसे परमीशन क्यों दी हाँ ये बात सही है कि वो पापा के आफिस में जॉब कर सकता है मगर वो पापा के आफिस में उनकी जगा पर नहीं बैठ सकता उनकी जगा सिर्फ मेरे लिए है मम्मी ने अचानक मेरी इस बात पर मुझे बहुत डाट दिया और कहने लगी कि तुम खामोश हो जाओ तुम से किसने कहा कि तुम इस मैटर में बोलो वैसे भी एक ने एक दिन तुम्हें शादी करके यहां से चले जाना है तुम अपनी ससुराल में हग जमाना मैं मम्मी से गुसा हो गई थी और रोते हुई अपने कमरे में आ गई थी अगले दिन जब मैं सोकर उठी और मम्मी के कमरे में गई तो ये देखकर मेरे पैरो तले से जमीन निकल गई थी कि मेरी मम्मी को खून की उल्टिया आ रही थी मैंने जोर जोर से चिलाना शुरू कर दिया घर के सारे नौकर और सुमित भी दोड़ता हुआ मम्मी के कमरे में आ गया था और कहने लगा कि क्या हुआ संजना क्यों चिला रही हो तो फिर मैंने सबको मम्मी के हालत दिखाई सुमित को देखकर मुझे बड़ी हरानी हुई थी कि सुमित ने मेरी मम्मी को गोद में उठा लिया था और वो उन्हें लेकर अस्पताल चला गया मैं इस बात पर अफसोस कर रही थी कि मुझे भी अपनी मम्मी को डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए था यह फिर मेरे पास तो मुबाइल भी था मुझे डॉक्टर को कॉल करनी चाहिए थी जैसे ही सुमित आया मेरी मम्मी को अस्पताल ले गया मेरे अंदर इतनी अकल ही नहीं थी कि मुझे शोर मचाने के बजाए मम्मी को डॉक्टर के पास लेकर जाना चाहिए था अब जरूर ये क्रेडिट भी सुमित को ही दिया जाएगा कि उसने मम्मी को जल से जल अस्पताल पहुँचा दिया दूसरे ड्राइवर के साथ मैं भी अस्पताल पहुँच गई थी और वहाँ जाने के बाद डॉक्टर ने हमें एक ऐसी बात बताई थी जिसे सुनकर हमारे होश उड़ गए थे डॉक्टर ने बताया था कि आपकी मम्मी को कैंसर की बीमारी है और उनकी ये बीमारी काफी हद तक बढ़ गई है मेरी और सुमित की आँखों में ये सुनकर आँसु आ गए थे मैंने तो रोना शुरू कर दिया था सुमित मुझे तसल्ली देने लगा कि खामोश हो जाओ संजना सब कुछ ठीक हो जाएगा तुम फिकर मत करो मैं मम्मी की जान बचा लूँगा मैं अपनी मम्मी के लिए बुरी तरहां से रो रही थी कुछ दिन हॉस्पिटल में रहने के बाद हम लोग घर आ गए थे मम्मी ने अपनी रिपोर्ट्स पढ़ ली थी क्योंकि सारी रिपोर्ट्स उनके सामने थी इसलिए उनको पता चल गया था कि उन्हें क्या बिमारी है मैं सबको छोड़कर अपनी मम्मी की सेवा में लग गई थी मम्मी मुझे बहुत प्यार कर रही थी कह रही थी कि तुम मेरी बहुत प्यारी बेटी हो मुझे हमेशा तुम्हारी फिक्र लगी रहती है मगर तुम परिशान मत होना मैं कभी भी तुम्हें अकेला छोड़ कर नहीं जाओंगी मैं तुम्हें बे सहारा नहीं होने दूँगी मैंने मम्मी से कहा मम्मी आप ये कैसी बाते कर रही हो मैं आपको कहीं नहीं जाने दूँगी मेरी मम्मी हमेशा मेरे साथ रहेंगी मम्मी कहने लगी कि नहीं बेटा तुम तो जानती हो कि मुझे कौन सी बिमारी है और तुम ये भी अच्छी तरह से जानती हो कि इस बिमारी का पेशन्ट कभी भी ठीक नहीं होता भगवान से हमेशा प्रातना करती रहूंगी कि मेरी बेटी का फ्यूचर ब्राइट रहे मेरी बेटी आने वाले समय में हमेशा खुश रहे थोड़ी ही देर गुजरी थी कि सुमित भी कमरे में आ गया मम्मी ने कहा क्या रे सुमित बेटा तुम भी आऊना मेरे पास आकर बैठो मैं तुम से भी कुछ बात करना चाहती हूँ सुमित को देखते ही अचानक मेरे अच्छे खासे इमूट की बैंड बज गई थी सुमित मम्मी के लिए जूस लेकर आया था और कहने लगा मम्मी आपको यह जरूर पीना होगा आपको अपना बहुत खयाल रखना है मम्मी कहने लगी कि अरे बेटा तुम लोग होना मेरा खयाल रखने के लिए तो फिर मुझे अपना खयाल रखने की क्या जरूरत है सुमित हसने लगा और मेरी तरफ देखकर कहने लगा कि संजना तुम भी मम्मी के कोई सेवा कर लो कबसे यहां बैठी हुई हो यह बात सुनते ही मैं चड़ गई थी और मैंने मम्मी से कहा मम्मी इसको बोलो कि यह खामोश रहे क्योंकि मम्मी जानती थी कि मैं सुमित से बहुत चड़ती हूँ और मुझे उसकी हसी मजाग बिलकुल भी पसंद नहीं है मम्मी ने उससे हसते हुए कहा कि बेटा खामोश हो जाओ मेरी बेटी को तंग मत करो इस तरह उन दोलों ने ये बात हसकर टाल दी थी जबकि मेरा मूट खराब हो गया था मम्मी मेरी तरफ देखते हुए कहने लगी संचिना बेटा तुम अपने कमरे में जाओ मुझे जरा सुमित से कुछ बात करनी है मैं खटक गई और मैंने मम्मी से कहा अच्छा आपको सुमित से क्या बात करनी है और मैं कमरे से बहार क्यों जाओ मम्मी कहने लगी बेटा मुझे सुमित से कुछ पर्सनल बात करनी है मैंने कहा नहीं मैं नहीं जाओंगी आखिर ऐसी कौनसी बात है जो सुमित को बताई जाएगी और मुझे नहीं सुमित कहने लगा कि देखो मम्मी आपकी बेटी बड़ी ही बहस करती है मम्मी कहने लगी कि बेटा बहस मत करो थोड़ी देर के लिए अपने कमरे में चली जाओ जैसे ही हम दोनों की बात खत्म होती है मैं तुम्हें यहां आवाज लगा कर बुला लूँगी मैं सुमित को घुड़ने लगी थी और खामोश हो गई थी और फिर मम्मी के इतना जित करने पर मैं खामोशी से वहां से उटकर दरवाजे तक आ गई थी मगर मैं जानना चाहती थी कि आखर ये दोनों आपस में क्या बात करना चाहते हैं मैं कमरे से तो बहार निकल आई थी लेकिन अपने कमरे में नहीं गई थी दरवाजे के पीछे चुपकर ही उन दोनों की बाते सुनने लगी थी आखिर मैं भी तो देखूं कि ये लोग आपस में क्या बात कर रहे हैं मेरी मम्मी खड़ी हुई और अलमारी की तरफ जाने लगी और उन्होंने एक सीडी निकाल कर सुमित को दी और कहा कि बेटा तुम इस सीडी को देख लेना और ये एक लेटर है इस लेटर को पढ़ ले देखना अभी नहीं तुम मुझसे वादा करो कि तुम इन दोनों चीजों में से एक भी चीज को अभी नहीं देखोगे मैं तुम्हें ये पहले ही इसलिए दे रही हूँ कि क्या पता मैं इस दुनिया से कब चली जाओं और मुझे ये तुम्हें देने का मौका मिले भी या नहीं क्योंकि मैं तुम्हारे लिए गलत नहीं बनना चाहती अब तुम अपने कमरे में जा सकते हो बेटा सुमित ने कन्फ्यूज होते हुए वो दोनों ही चीज़े अपने हाथ में पकड़ ली थी और वो चलता हुआ दरवाजे की तरफ आ रहा था मैं उसे आता हुआ दे और मेरे दिमाग से बात पूरी तरहां से निकल चुके थी मैंने फिर उस बात पर ध्यान देने की कोशिश भी नहीं की थी मुझे लगा कि शायद मम्मी ने पापा के ही कोई काम का समान सुमित को दिया होगा और फिर मेरे चाचा चाची और उनकी पूरी फैमली हमारे घर प रहा था लेकिन फिर उसके बाद मेरी मम्मी इस दुनिया को छोड़ कर चली गए शायद उनकी इतनी ही जिन्देगी लिखी हुई थी मम्मी के मर जाने पर मैं और सुमित बुरी तरहां से रोई थे अब इस घर में मैं और सुमित ही रह गए थे सुमित तो सुभा को आफिस जाता था और रात को आता था सुमित का बिहेवियर जितना मजाक करने वाला था वो पूरी तरहां से बदल गया था वो बहुत सीरियस रहने लगा था उसे मेरे मम्मी पापा की कमी बहुत खलती थी वो मेरे साथ भी अब ना कोई बात करता था ना ही कोई मजाक और ना ही जिसके वज़ा से मुझे उससे और ज्यादा गुस्ता आता था लेकिन अब वो पूरी तरहां से खामोश रहने लगा था मैं उसके इस खामोशी का मतलब यही समझी थी कि उसे मेरे मम्मी पापा की मौत का बहुत दुख है उसे यही लग रहा है कि पहले पापा इस दुनिया से चले गए और अब मम्मी भी नहीं रही एक दिन में अपनी एक दोस के घर चली गई थी क्योंकि मैं भी अब घर में अकेली रह रहकर बोर हो गई थी मैं जब उसके घर से अपने घर आई तो देखा कि हमारे घर में चहल पहल हो रही थी यह सब देखकर मैं है हरान हो गई थी कि पंडित जी भी बैठे हुए थे और ऐसा लग रहा था जैसे घर में किसी की शादी हो रही है मैंने सुमित से कहा सुमित ये सब क्या हो रहा है तो वो कहने लगा कि तुम आ गई मेरे साथ कमरे में चलो मुझे तुम से कुछ परसनल बात करनी है मैं उसकी बात सुनकर चौक गई मैंने कहा क्या बात करनी है जो भी बात है वो यहीं बताओ तो वो कहने लगा कि तुम बहु ममी ने मुझसे कहा था कि वो तुम्हारी शादी करवाना चाहती है लेकिन फिर मैंने इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया उनके मरने के बाद मुझे याद आया कि उन्होंने मुझे एक काम सौब दिया था वो ता तुम्हारी शादी करवाना उन्होंने मुझसे कहा था क कि तुम्हें मेरी बेटी की शादी खुद करवानी है, मैं इस जिम्मेदारी से फ्री होना चाहता हूँ, वैसे भी तुम्हारी शादी एक न एक दिन तो होनी ही है, इस तरह मैं अपनी जिम्मेदारी से फ्री हो जाऊंगा, मैंने मम्मी को भरोसा दिलाया था, कि मैं जल्दी ह तुम्हारी शादी करवा दूंगा, अब मम्मी भी इस दुनिया में नहीं रही, इसलिए मैं तुम्हारी शादी में ज्यादा समय नहीं लगा सकता, मैं जानता हूँ तुम्हें मेरी ये बात बुरी लग रही होगी, मगर तुम्हारे लिए ये बहुत अच्छा होगा, कि तु तुम शादी करने के लिए जल्दी ही मान जाओ, इससे मम्मी की आत्मा को शांती मिलेगी, सुमित के बात सुनकर मेरी आँखों में आसु आ गए थे, ये बात सही थी कि मेरी मम्मी मेरी शादी करवाना चाहती थी, क्योंकि एक बार मैंने उनको नौकरानी से भी कहते हुए सु प्रॉट्टो नहीं कर रहे हो ना जूटो नहीं बोल रहे हो मुझसे सुमित कहने लगा कि तुम पागल हो गई हो संजना मैं तुम्हारे साथ कोई फ्रॉट कैसे करूंगा मैं तुम्हारी और अपनी दोनों की ही मरी हुई मा की कसम खाता हूं कि उस लड़के को तुम्हारी मम्मी ही तुम्हारे लिए पसंद करके गई थी सुमित की बात सुनकर मैं खामोश हो गई थी क्योंकि वो मेरी मम्मी की कसम ऐसे ही नहीं खा सकता था, मैंने कहा अच्छा ठीक है, मैं शादी करने के लिए तैयार हूँ, जब सुमित ने कहा कि तुम्हारी शादी आज ही होगी, तो मैं अचानक चौक गई थी, मैंने कहा इतनी चल्दी, मेरी शादी, तो वो कहने लगा, हाँ मैं तुम्हारे मुझसे श हो गई थी, वो कहने लगा, कि अब ज्यादा सोच विचार मत करो, अगर अपनी मा की आत्मा को शांती पहुचाना चाती हो, तो तुम्हें इस अब करना होगा, सुमित ने पार्लर वाली को घर बुला लिया था, और कुछ महमान थे, जो हमारे घर में आए हुए थे, पार्ल किस के साथ हुई थी, मैं ये नहीं देख पाई थी, क्योंकि मेरा चहरा ढगा हुआ था, लेकिन मैं हिरान इस बात पर हो रही थी, कि मेरे विदाई क्यों नहीं हुई थी, मेरी शादी होते ही वहां के सारे लोग महां से जा चुके थे, मुझे अभी भी मेरा घूंगट खो चुकी थी सुमित कहने लगा कि खड़ी क्यों बैट जाओ तुम्हारा ही घर है मैंने उससे हरान होते हुए शब्दों में कहा कि मेरी शादी किसके साथ करवाई है तुमने मेरा पती कहा है सुमित कहने लगा कि मुझे माफ कर दो संजना मैं जानता हूं कि मैं आगे जो कहने व खड़े होने के काबल नहीं रही हूँ सुमित मेरी तरफ देखते हुए कहने लगा मैं सच कह रहा हूँ और मैंने तुम्हारे साथ जबरदस्ती शादी नहीं की है मम्मी चाहती थी कि हम दोनों की ही शादी हो जाए उन्हें ऐसा लगता था कि तुम किसी और घर जाओगी त अगर ऐसा नहीं हो सका और वो इस दुनिया से चली गई लेकिन तुम्हारी मम्मी ये लैटरे तुम्हारे लिए छोड़ गई है इसे पढ़ लेना ये कहकर सुमित कमरे से बाहर चला गया था जबकि मैं खड़े खड़े पत्थर बन गई थी मेरी आँखों से आसों निकल रहे थे कि मेरे साथ ये क्या हो गया है जिस इंसान से मैं एक बचपन से नफरत करती हूँ आज उस इंसान के साथ मेरी शादी हो गई मैंने वो लेटर खोला और उसे पढ़ना शुरू किया उस लेटर में लिखा हुआ था मेरी प्यारी बेटी संजना ये लेटर में तुम्हारे फिक्र लगी रहती थी, ये मेरी ख्वाहिश है कि तुम्हारी और सुमित की शादी हो जाए, तुम्हें अपने घर से अलग ना रहना पड़े, क्योंकि सुमित से ज्यादा ख्याल तुम्हारा कोई भी नहीं रख सकता, मैं और तुम्हारे पापा सुमित पर बहुत भरोसा करत अपने ममी पापा के फैसले का मान रखना, सुमित के साथ शादी करके हमारी इस ख्वाहिश को पूरा कर देना, ताकि मैं मरूं तो मेरी आत्मा को तुम्हारी शादी के बाद शांती मिल सके इस लेटर को पढ़ने के बाद मैं ना जाने कितने घंटे तक रोती रही थी, मगर मैंने सोच लिया था कि मेरी शादी तो जैसे तैसे सुमित के साथ हो गई है, लेकिन मैं उसे अपना पती एकसेप्ट नहीं करूंगी उसने मेरे घर पर मेरे ममी पापा पर यहां तक कि मेरे घर की हर एक चीज़ पर अपना हक जमा लिया था, मगर उसका हक मुझ पर बिल्कुल भी नहीं था मैंने सोच लिया था कि मैं कुछ दिनों के बाद सुमित से डिवार्स मांग लूँगी, सुमित पूरी तरहां से बदल गया था, उसने अपने कमरे में आना छोड़ दिया था, क्योंकि वो जानता था कि मैं इस कमरे में हूँ, सिर्फ वो एक बार ही अपने कमरे में आया था और अपने सारे कपले निकाल कर दूसरे कमरे में रख दिये थे वो ज्यादतर आफिस में ही रहता था रात को देर से घर आता था मुझे सुमित से और ज्यादा नफरत होने लगी थी मुझे लगता था कि इस इंसान ने मेरे साथ बहुत बड़ा धोका किया है मैं इसको कभी माफ नहीं करूंगी मेरे मम्मी पापा के खौाहिश के खातिर इसने मेरा इस्तमाल किया अगर मुझे पता होता कि मिरी शादी इसके साथ हो रही है तो मैं अपनी मम्मी पापा के खौाहिश कभी पूरी नहीं करती मगर सुमित मुझे पाने के बाद बिलकुल भी खुश नहीं था वो तो पहले से भी ज्यादा अफसोस में रहता था उसके चहरे की हसी तो जैसे गायब ही हो गई थी वो ज्यादतर आफिस में ही होता था और मैं सारा दिन घर में रहकर इस अफसोस में रहती थी कि मेरी शादी सुमित के साथ क्यों हो गई और बस मैं ये सोचती रहती थी कि मैं किस तरह से सुमित से डिवॉर्स की मांग करूँ वो मुझे डिवॉर्स दे कर अजाद कर दे और फिर उसके बाद वो जिसके साथ चाहे शादी करे और मैं भी अपनी मर्जी के मुताबिक किसी के साथ शादी करके अपना घर बसा लूँगी मगर मैं उसके साथ नहीं रह सकती एक दिन मैंने सुमित की अलमारी किसी काम के लिए खोली थी जब अचानक मेरी नजर एक पैकेट पर गई मैंने उसे खोल कर देखा तो उसके अंदर एक सेड़ी थी और ये वही सेड़ी थी जो मम्मी ने एक दिन सुमित को दी थी और उसके साथ मम्मी ने उसे वो लेटर भी दिया था मुझे याद आया कि लेटर इस सेड़ी के साथ नहीं है इसका मतलब वो लेटर वही होगा जो शादी के रात मुझे सुमित ने दिया था जो मम्मी के हाथ से लिखा हुआ था लेटर में तो मुझे पता चल गया था कि उसमें क्या लिखा हुआ है लेकिन इस CD के अंदर क्या था ये मुझे जानना था सुमित घर में नहीं था इसलिए मैंने अपने लैप्टॉप पर इस सेड़ी को प्ले किया प्ले करते ही उसमें एक आदमी नजर आया और पीछे की जगा देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी अस्पताल में मौजूद है वो बहुत बीमार नजर आ रहा था और रोते हुए कह रहा था कि मनीश तुम जानते हो कि मैं बीमार हूँ और मेरी पत्नी मेरे बेटे के जनम के समय ही इस दुनिया से जा चुकी है मैं इतना बीमार हो चुका हूँ कि मैं इस दुनिया से जल्दी ही जाने वाला हूँ मैं अपने बेटे को तुम्हारे हवाले कर दूंगा तुम्हें भी तो भगवान ने कोई बेटा नहीं दिया बेटी हो जाने के बाद तुम्हारी पत्नी बांज हो गई कोई बच्चा पैदा नहीं कर सकी और मेरा तो इस शहर में कोई रिष्टेधार भी नहीं है पैसे की वज़ा से मेरे वैसे तो बहुत सारे अपने लोग है मगर मैं जानता हूँ कि मुसीबत के समय कोई साथ नहीं देता तुमने और तुम्हारी पत्नी ने हमेशा मेरा बहुत साथ दिया है बस मुझ पर एक महरबानी और कर देना मेरा बेटा सुमित जो अब चार साल का हो चुका है बिचारा अपनी मा के मरने के बाद नौकरों के हातों में रहा है मैंने तो अपने बिजनिस पर ही ध्यान दिया मगर अब जब इस दुनिया से जाने का मेरा समय करीब आ गया है तो मुझे एहसास होता है कि मेरे बेटे को मैं वो प्यार नहीं दे सका जो एक पिता को देना चाहिए था लेकिन मैंने अपने बेटे का भविश्य सुधारने के लिए सोचा हुआ है मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे मरने के बाद मेरे बेटे को अपने घर ले जाना उसकी परवरिश करना उसे अच्छा इंसान बनाना मैं तुम पर अपना बेटा बोज बना कर नहीं जाओंगा मैंने रहने के लिए जो तुम्हें अपना बंगला दिया था वो इसी दिन के लिए दिया था कि तुम्हारी भी बेटी है तुम तुम्हारे मरने के बाद मेरे बेटे की हो जाएगी ये सब कुछ तुम्हारा है और मेरे बेटे का है मेरे बेटे का बहुत खयाल रखना और मेरी हर चीज को अपना समझना मैं जानता हूँ मेरा बेटा मासूम है मेरे मरने के बाद अगर तुम उसे पिता जैसा प्यार दोगे तो वो तुम्हें ही अपना पिता समझने लगेगा मैं तुम्हारे आगे हाथ जोडता हूँ मेरे बेटे का बहुत खयाल रखना और पलीज किसी को ये मत बताना कि वो तुम्हारा बेटा नहीं है उसे हमेशा यही बताना कि तुम उसके पिता हो वरना उसे बहुत एहसास होगा और अगर तुम्हें मेरे बेटे की सच्चाई बताना ठीक लगे तो तुम उसे वक्त आने पर बता देना बलकि तुम उसे मेरी ये वेडियो दे देना वो खुद मेरी वेडियो देखकर समझ जाएगा मैं तुम्हारी कंपनी का बॉस हूँ और तुम मेरे वरकर हो मगर मैं कंपनी में भी सबसे ज्यादा भरोसा तुम पर ही किया करता था तुम्हारी तो बाती अलग है इसलिए मैंने इतना बड़ा फैसला किया क्योंकि तुम एक इमानदार और भरोसिमंद इंसान हो ये बात कहकर वो इंसान फूट फूट कर रो रहा था और फिर उसके बाद वीडियो पूरी हो गई थी मगर मेरे होश उड़ चुके थे कि इस सब कुछ जो भी था वो सब सुमित का था और सुमित शेहर के उस बिजनिसम ये दिया था ताकि वो सारी जिन्देगी सुमित की परवरिश कर सके और एक मैं थी जो सारी जिन्देगी सुमित को एक मामूली इंसान समझती रही थी यही वज़ा थी कि मम्मी ने उसे अपने मरने से पहले उसके पापा की सारी सच्चाई उसके हवाले कर दी थी इसका मतल पापा मेरे पापा पर बहुत भरुसा करते थे और फिर सुमित के आने के बाद हमारे घर के हालात बदल गए थे सुमित के पापा ने पहले ही ये सोचा हुआ था कि उन्हें आने वाले समय में अपने बेटे को मेरे ममी पापा के हवाले कर देना है इसलिए उन्होंने उनके ग यखार ने लिए अगी ज़र से उनकी दोनों किड्नी खराब हो गई थी वो बिजनिस पर तो ध्यान देते थे मगर साती सात उनने ड्रेंक इतना करना शुरू कर दिया था कि उन्होंने अपनी सेहत पर ध्यान देना चोड़ दिया था और अपने बेटे के भी बारे में सोचना छोड़ दिया था कि आगे चलकर उसके साथ क्या होगा मगर फिर जब उन्हें ये एहसास हुआ कि उनकी मौत करीब आ चुकी है तो उन्हें याद आया कि उन्हें अपने बेटे के भविश्यो को सुधारने के लिए और उनका बेटा इधर उदर ठोकरे ना खा सके इसके लिए कुछ करना ही होगा इसलिए उन्हें अपनी कमपनी के इमांदार और भरोसे मन वरकर को अपना बेटा सौब दिया था और अपनी सारी जायदाद भी उसके नाम कर दी थी और फिर वसीयत में ये भी लिख दिया था कि जब उनका बेटा जवान होगा और कभी उनके दोस्त की मौत हो जाती है तो उसके बाद उनकी सारी प्रॉपर्टी सुमित की है सुमित के पापे ने अपने बेटे के नाम सारी प्रॉपर्टी पहले ही इसलिए नहीं की थी क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था कि अगर उन्होंने अपनी सारी प्रॉपर्टी सुमित के नाम करने के बाद सुमित को मेरे ममी पापा के हवाले कर दिया और उन लोगों ने हम दोरों बच्चों में फर्ट समझा तो क्या होगा यही सोच कर कि यह सब कुछ जो है वो सिर्फ और सिर्फ सुमित का है उनका उसमें कोई हिस्सा नहीं है अगर उन्होंने कभी उनके बेटे की अच्छी तरह से परवरिश नहीं की तो वो कहा जाएगा उ आएसा ना लगे कि सारी जिंदेगी उसकी परवरिश करने के बदले उने कुछ भी नहीं मिला इसलिए उन्होंने पहले ही मिरे पापा के नाम सब कुछ कर दिया था और मरने के बाद की वसी noonे कि सुमित कभी सच्चाई जानने के बाद मेरे मम्मी पापा से अलग होने की मेरे साथ शादी कर ली और मेरे साथ अभी तक उसने कुछ भी गलत करने की कोशिश नहीं की बलकि उसने तो मुझसे अब पहले से भी ज्यादा दूरी बना ली थी सच में सुमित बहुत अच्छा इंसान था मुझे उसके बच्पन पर तरस आ रहा था ऐसा इसलिए नहीं था क क्योंकि इस बिचारे के माता-पिता बच्पन में ही उसे छोड़ कर चले गए अगर मेरे पापा सुमित को अपने घर में नहीं लाते तो ना जाने लोग इस बिचारे मासुम बच्चे का किस तरह से फायदा उठाते मुझे अपनी सारी गलतियों पर पच्चतावा होने कि कभी-कभी जैसा हमें दिखाई देता है ऐसा कुछ नहीं होता बलकि जैसा हमने कभी सोचा भी नहीं होता ऐसा होता है मैंने सोच लिया था कि मैं सुमित से माफी मांग लूँगी मैंने बच्पन से लेकर आज तक उसके साथ जैसा भी बिहेवियर रखा मैं उस सब के कहा कि सुमित मैं तुम्हारी सारी सच्चाई जान चुकी हूँ मैं वो सेड़ी भी देख चुकी हूँ जो मम्मी ने तुम्हें दी थी सुमित ने मेरी बात को सीरियस नहीं लिया और कहने लगा तो फिर मैं क्या करूं देख ली है तो मैंने कहा कि मुझे माफ कर दो बच्प हो गया है तुम तो इतनी हसी मजाग किया करते थे सुमित कहने लगा तुम्हें मेरी हसी मजाग पसंद नहीं थी मेरे मम्मी पापा ही थे जो मेरी हसी मजाग को सीरियस लिया करते थे मेरे मम्मी पापा चले गए तुम मेरी हसी मजाग भी खत्म हो गई और मैं भी अच्छी तर कर दूंगा कल ही जाकर वकील से बात करता हूं वो हम दोनों की डाइवॉर्स की पेपर बना देगा फिर तुम जिससे चाहे उसके साथ शादी कर लेना सुमित की बात सुनकर मेरी आँखों में आसु आ गए थे वो अपने कमरे में चला गया था और मैं अपने कमरे में आकर अगले दिन वो मेरे लिए डाइवॉर्स की पेपर ले आया था उसने उन डाइवॉर्स की पेपर पर साइन कर दिये थे और कहने लगा कि अब तुम भी साइन कर दो मैं खड़ी हुई थी और सोच रही थी कि किस तरह में डाइवॉर्स की पेपर्स पर साइन करूं मैं साइन करने ही जा रही थी लेकिन मैंने पेपर्स उठा कर उनको फालना शुरू कर दिया मुझे इस तरह करते हुए देखकर सुमिछ चौक गया था और कहने लगा कि ये तुम क्या कर रही हो संजना मैं जल्दी से उसके गले लग गई और फूर फूर कर रोने लगी मैंने कहा प्लीज मुझसे अलग मत होना मैं डाइवॉर्स नहीं चाहती क्या तुम मेरी मम्मे की खौाहिश को भूल गए हो वो चाहती थी कि तुम मेरा खयाल रखो वो कहने लगा डाइवॉर्स तुम में तुम्हारे कहने पर ही दे रहा हूँ मैं तुम मम्मे की खौाहिश को पूरा करना चाहता हूँ मैंने कहा इस तरह खौाहिश को पूरा किया जाएगा सुमित कहने लगा अगर तुम्हें मुझसे अलग होकर ही खुशी मिलती है तो मैं तुमसे अलग होने के लिए भी तैयार हूँ मैंने कहा सुमित मुझे माफ कर दो मैं तुम्हारी सच्चाई नहीं जानती थी मुझे लगता था कि तुम मेरे खुशियों के हिस्तेदार बन गए हो मगर मुझे नहीं पता था कि मुझे जो कुछ भी मिला है वो तुम्हारी ही वज़ा से मिला है प्लीज मुझे माफ कर दो मैं अपनी गलती के लिए बहुत शर्मिंदा हूँ तुम चाहो तुम मुझे सजा दे सकते हो मगर मुझे डाइवार्ज दे कर खुद से अलग मत करो सुमित कहने लगा अच्छा ठीक है फिर मैं डंडा लेकर आता हूँ और तुम्हें सजा दी जाएगी ये कहने के बाद सुमित की हसी छूड़ गई थी आज बहुत दिन वाद मैंने उसे हस्ता हुआ देखा था और आज मुझे उसकी हसी से गुस्सा नहीं आ रहा था बलकि मेरे चहरे पर भी मुस्कुराहट आ गई थी आज मुझे वो हस्ता हुआ बहुत अच्छा लग रहा था इस तरह हम दोनों की बीच महबत और जादा बढ़ गई थी अब हम दोनों एक दूसरे के साथ खोशे खोशे जिन्दे की गुजार रहे हैं और आज मैं भी शर्मिंदा होती हूँ उन घमंडी लड़कियों पर जो मेरी तरह गरीब लोगों को नहीं समझती अगर समित गरीब भी होता तब भी मैं उससे अलग नहीं होती क्योंकि मुझे उसके बच्पन पर तरस आया था उसके दौलत का बटवारा होने से नहीं दोस्तों मीद करती हूँ आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी कहानी पसंद आई है तो वेडियो को लाइक करें चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबाएं ताकि अगली अपडेट सबसे पहले आपको मिले